जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RS news के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार IPL 2020 के सफल आयोजन के बाद दोस्तों अब asia cup को लेकर बहुत बड़ी खुशखबरी सामने निकल कर आई है, जिसे जानने के बाद आप सब भी जरूर खुशी से झूमने वाले हो। और साथ में आप सभी को asia cup के मुकाबले कब होते हुए दिखाई देंगे और साथ में पहला मैच भारत का किसके साथ है, पूरी डिटेल जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप सभी बिल्कुल बने रहिएगा। और वहीं दोस्तों यहाँ पर हम आपको cricket जगत की जो काफी कुछ बड़ी बड़ी खबरें निकल कर आ रही हैं उनके बारे में बताएंगे। जैसे कि जो दूसरी बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है कि सौरव ganguly ने rohit sharma के ऊपर एक बहुत बड़ा बयान दिया है, उसके बारे में जानेंगे। और तीसरी बड़ी खबर में बात करेंगे महेंद्र सिंह धोनी के नए घर के बारे में। तो आप सभी इन तीनों ही खबरों को जानने के लिए बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक। और वहीं दोस्तों अगर आप भी भारत और पाकिस्तान के बीच में मुकाबला देखने के लिए उत्साहित हो तो अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और वहीं दोस्तों आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट रखा है हमने बस मात्र 500 लाइक्स का, तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक करना और साथ में हमारे चैनल RS news को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दबाइएगा। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि इस महामारी के चलते जो asia cup 2020 में करवाया जाने वाला था उस asia cup 2020 के संस्करण को रद्द कर दिया गया था। जी हाँ, जहां पर एशियाई cricket परिषद ने मार्च के महीने में यह फैसला लिया था कि जो asia cup करवाया जाने वाला था 2020 में उसको स्थगित कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों अभी जैसा कि अभी हाल ही में हमने देखा कि जिस तरह से IPL 2020 का आयोजन एकदम सफलतापूर्वक करवाया गया और इस महामारी का एक भी केस इस लीग के आसपास भी नहीं भटका, तो जिसके चलते बीसीसीआई के सफलतापूर्वक करवाए गए IPL 2020 के कार्यक्रम को देखते हुए एशियाई cricket परिषद ने काफी बड़ा फैसला लिया है। जी हां दोस्तों, जो आप सभी को 2020 में 24 सितंबर से asia cup शुरू होता हुआ दिखाई देता, अब उसको 2021 में करवाने का प्लान ACC ने बना लिया है। दरअसल हम आपको बताएं कि 2020 में पाकिस्तान जो कि साल 2020 में संयुक्त अरब अमीरात में टूर्नामेंट की मेजबानी करने के लिए तैयार था, लेकिन दोस्तों अब पाकिस्तान इस asia cup की मेजबानी नहीं करेगा। दरअसल दोस्तों ACC ने फैसला लिया कि श्रीलंका में asia cup की मेजबानी करी जाएगी। और वहीं हम आपको बताएं कि पाकिस्तान cricket कंट्रोल बोर्ड को 2022 में जो asia cup होने वाला है उसके संस्करण की मेजबानी सौंपी गई है। तो ऐसे में दोस्तों इस बार का जो आप सभी को asia cup होता हुआ दिखाई देगा वो श्रीलंका में होता हुआ दिखाई देगा। और वहीं दोस्तों हम आपको बताएं कि अब asia cup जो खेला जाने वाला है उसमें आप सभी को 6 टीमें खेलती हुई दिखाई देने वाली है, जहां पर भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और अफगानिस्तान जैसी टीमें तो फिक्स हैं। लेकिन दोस्तों इसी बीच एक छठी टीम हांगकांग, यूएई और नेपाल में से कोई सी एक चुनी जाएगी जो कि क्वालिफायर मुकाबले में जीत कर ही यहां तक पहुंचेगी। तो दोस्तों इस बार asia cup में आप सभी को 6 टीमें खेलती हुई दिखाई देने वाली हैं। और वहीं दोस्तों हम आपको बताएं कि एशियाई cricket परिषद ने एक बयान जारी करते हुए कहा है कि वह T20 प्रतियोगिता के मंच की उम्मीद कर रहा है जिसमें वो 6 देशों को शामिल करेगा। शुरुआत से ही बोर्ड मूल कार्यक्रम के अनुसार टूर्नामेंट के आयोजन के लिए उत्सुक था। हालांकि यात्रा प्रतिबंध, मौलिक स्वास्थ्य जोखिमों और सामाजिकता दूर करने के जनादेश से asia cup की पकड़ के लिए हमने पर्याप्त चुनौतियों के रूप में उसे पेश किया। तो आखिरकार हमने ये फैसला ले लिया है कि 2020 में भले ही asia cup नहीं हो पाया, लेकिन 2021 में जो asia cup होगा वो आप सभी को जून में श्रीलंका में होता हुआ दिखाई देगा। जी हाँ दोस्तों, तो ये बहुत बड़ा अपडेट सामने निकल कर आया है आप सभी को asia cup जो होगा वो जून के महीने में साल 2021 में होता हुआ दिखाई देगा। और साथ में दोस्तों हम आपको ये भी बताएं, इंस्टाग्राम लाइव सत्र में सौरव ganguly ने कहा था कि asia cup रद्द हो चुका है जो सितंबर में था, लेकिन ये उम्मीद है कि 2021 में जून के महीने से asia cup का आरंभ अब हो जाएगा। तो ऐसे में दोस्तों asia cup आप सभी को साल 2021 में जून के महीने से होता हुआ दिखाई देगा। और साथ में दोस्तों हम आपको ये भी बता दें, जो asia cup का प्रेडिक्टेड schedule निकल कर आया है उसके अकॉर्डिंग पहला मुकाबला 24 जून को खेला जाएगा बुधवार वाले दिन, जहां पर बांग्लादेश और इंडिया के बीच में पहला मुकाबला होने वाला है। तो ऐसे में दोस्तों अब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आप क्या चाहते हो, क्या asia cup 2021 में जून के महीने से पहले ही करवाना सही रहेगा या फिर जून के बाद। आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो वहीं चलिए अब आगे बढ़ते हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है, सौरव ganguly ने rohit sharma को लेकर दिया ये बड़ा बयान। जी दोस्तों, rohit sharma को मुंबई इंडियंस के लिए खेलते हुए IPL 2020 में चोट लगी थी, जिसके बाद उन्होंने आईपीएल के कुछ मैच मिस किए थे, लेकिन वह मुंबई इंडियंस की प्लेइंग 11 में वापसी कर चुके थे, लेकिन 100% फिट अभी तक नजर नहीं आ रहे हैं, तो शायद इसीलिए वह वापसी के बाद कोई बड़ी पारी नहीं खेल पाए। तो कुछ दिनों पहले ही भारतीय टीम के चयनकर्ताओं ने ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए टीम का चयन किया था और इस चयन में rohit sharma का नाम नहीं था, तो उन्हें किसी भी फॉर्मेट की टीम में शामिल नहीं किया था। हालांकि उसके बाद उन्हें टेस्ट टीम में जगह दी गई, तो जिसके चलते अब सौरव ganguly का बड़ा बयान सामने निकल कर आया। दोस्तों, rohit sharma के ऊपर सौरव ganguly ने बोला, आप रोहित से इसका जवाब क्यों नहीं पूछते, फिटनेस के चलते ही उन्हें वनडे और T20 format से बाहर रखा गया है, जबकि टेस्ट टीम में उन्हें जगह दी गई है। हमें लगता है कि अभी rohit sharma बस मात्र 70% ही फिट है और जब तक वो पूरी तरीके से फिट नहीं हो जाते उन्हें भारतीय टीम में अच्छे से मौका नहीं दिया जाएगा। तो इसमें दोस्तों यहाँ पर सौरव ganguly ने काफी बड़ा बयान दिया, तो आपकी क्या राय है सौरव ganguly के इस बयान के बारे में, आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है।
दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि IPL 2020 का आयोजन बिल्कुल सफलतापूर्वक हो गया है और इसके बाद अब बीसीसीआई की निगाह T20 world cup को करवाने की है। जी हां, हम आपको बताएं कि बीसीसीआई ने जो अभी IPL 2020 का आयोजन करवाया था वो दुबई में करवाया था, क्योंकि इस महामारी के जो केसेस थे वो दिन प्रतिदिन भारत में बढ़ते चले जा रहे थे, तो जिसके चलते इस महामारी से बचाव के लिए वहां पर काफी ज्यादा इंतजाम बीसीसीआई ने करे थे और सभी फ्रेंचाइजी और खिलाड़ियों के बलबूते पर ही आईपीएल का आयोजन काफी अच्छे तरीके से हो पाया। तो जिसके चलते बीसीसीआई को और ICC को एक उम्मीद मिल गई है कि अब बड़े से बड़े टूर्नामेंट का आयोजन भी अच्छी तरीके से किसी भी देश में करवाया जा सकता है। हालांकि दोस्तों दुबई में केसेस कम थे इस महामारी के, जिसके चलते दुबई में ही करवाना सबसे ज्यादा बेहतर ऑप्शन समझा बीसीसीआई ने। लेकिन जैसा कि आपको पता है कि इस साल अक्टूबर से नवंबर में ऑस्ट्रेलिया में T20 world cup का आयोजन होना था, लेकिन दोस्तों इस महामारी के कारण उसे 2022 के लिए स्थगित कर दिया गया। तो जिसके चलते जो इस साल T20 विश्व कप होने वाला था उसको तो अब 2022 में करवाने का ICC प्लान बनाएगा। लेकिन दोस्तों भारत में जो T20 league का आयोजन काफी बड़ा बयान दिया। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि बोर्ड इस साल ICC T20 विश्व कप सुरक्षित और स्वास्थ्य मेजबानी के लिए प्रतिबद्ध है और इसके लिए वह कोई भी कसर नहीं छोड़ेगा। तो वहीं उन्होंने आगे बात करते हुए कहा, भारत से पहले ICC T20 विश्व कप का आयोजन साल अक्टूबर और नवंबर में ऑस्ट्रेलिया में करवाना था, लेकिन ICC उसे करवाने में सफल नहीं रहा। तो वहीं आगे बात करते हुए उन्होंने बोला कि बीसीसीआई ये सुनिश्चित करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा कि इस टूर्नामेंट के लिए सभी के स्वास्थ्य और सुरक्षा का ध्यान रखा जाए। बोर्ड सचिव के आने वाली सभी टीमों को भारत में शानदार अनुभव मिलेगा, तो हम सभी जानते ही हैं। तो दोस्तों इस मुकाबले के लिए सबसे ज्यादा जो अहम रोल निभाएगी वो होगी प्लेइंग 11 टीम। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर प्लेइंग 11 टीम में आप सभी को बहुत बड़े बड़े बदलाव होते हुए दिखाई देने वाले हैं दोनों ही टीमों की तरफ से। जहां पर ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बड़े खिलाड़ियों को मौका दिया है और जहां पर ऑस्ट्रेलिया की टीम को खदेड़ने के लिए भारतीय टीम टी नटराजन जैसे खतरनाक गेंदबाज और बड़े बड़े बल्लेबाजों के साथ मैदान करके जानते हैं कि आप सभी को इन दोनों की ही कौन सी प्लेइंग 11 टीम नजर आने वाली है। तो दोस्तों पहले आइए चलिए हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग 11 टीम के बारे में। तो दोस्तों जो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से आप सभी को ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे उसमें होंगे एरन फिंच और डेविड वार्नर। तो वही बात करें मिडिल ऑर्डर की, जो मिडिल ऑर्डर संभालते होंगे Marnus Labuschagne, Glenn Maxwell, Marcus Stoinis, Mitchell Marsh और एलेक्स कैरी। तो और वही बात करें गेंदबाजी पक्ष की, जो गेंदबाजी में आप सभी को दिखाई देंगे ऑस्ट्रेलिया की तरफ से उसमें होंगे पैट कमिंग्स, मिचेल स्टार्क। में दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की तो होगी ये प्लेइंग 11 टीम। तो वही बात करें भारतीय प्लेइंग 11 टीम के बारे में, जो भारत की तरफ से आप सभी को खेलते हुए पहले मुकाबले में दिखाई देंगे, जो ओपनिंग करेंगे उसमें होंगे केएल राहुल और शिखर धवन। तो वही बात करें मध्यम क्रम की, तो मध्यम क्रम में आप सभी को तीसरे नंबर पर virat kohli, चौथे नंबर पर श्रेयस अय्यर, पांचवें नंबर पर मनीष पांडे और छठे नंबर पर hardik pandya खेलते हुए नजर आ सकते हैं।
हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।